हेलो स्टूडेंट आज हम आपको बैलोनो ग्लासिस के स्क्रेटरी सिस्टम यानि उसरजन तंत के बारे में बताएंगे तो उसरजन तंत क्या होता है उसरजन तंत जो है वो हमारे बॉड़ी के या और भी एनिमल उनके बॉड़ी से जो इसक्रेटरी पदार्थ होते हैं जो व और्गन नहीं है मिन्स बहा निकालने वाले कोई आपके और्गन नहीं है तो इन में जो है इस्क्रेट्रिशन का काम कौन करते हैं ग्लो मेरूलस करते हैं तो बैट्सन और कोकलर ने बताया था कि जो ग्लोमेरूलस है वही इनके स्क्रेट्री का काम करते हैं अब पहले हम देख लें कि इस और गन कहां पर है मिनस उनके बॉड़ी में किस पार्ट में तो बैलो गलॉसिस की जो बॉड़ी थी वो तीन पार्ट में बटी थी आपको याद होगा बेलो नुगलासर ऊपर जो था ऐसे यह था आपका प्रोबोसिस इसके बाद यह color हो गया और यह इसकी body जो थी trunk ऐसे यह body क्या थी आपकी trunk थी तो यह क्या हो गया आपका प्रृबोसिस यह color यह trunk तो Glomerulis कहां पे मिन्स इस्क्रेट्ट्व और्गन कहां पर आपका प्रोबोसिस रीजन में है और यह कैसा होए आपको याद होगा ब्लड वैस्ट्वल सिस्टम में तो डॉर्सल जो ब्लड वैस्ट्वल्स आई थी वहां पर एक छोड़ा सा स्वेलिंग पार्ट था जो साइनस बनाती थी यही से ब्लड साइनस से आगे जो है उंगली लाइक प्रोजेक्शन निकल के यह टूब लाइक प्रोजेक्शन हो गया है जो यह क्या बना रहे हैं ग्लो मेरूलस बना रहे हैं यह क्या है आपके ग्लो मेरूलस है यह कैसी आपके टूबलर है और इसमें क्या भरा हुआ है आपका blood भरा हुआ है तो यह क्या काम करते हैं यही scritory का काम करते हैं अब इनकी हम position देख लें यह proboscis के बीचो बीच मिन्स proboscis cavity है proboscis cavity के बीचो बीच यानि central में क्या बनाते है central complex बना लेते हैं तो glomerulus की position अब हम देख लें कहां पर है तो glomerulus कहां पाए गया proboscis reason में और यह buckar diverticulum के ठीक नीचे पाया जाता है और कैसा है tubular है यानि finger like projection निकले हुए है और इसमें क्या भरा हुआ है आपका blood भरा हुआ है जो हम उनके blood से जितने ammonia जो आपके west material है उनको निकाल के अलग कर देता है अब यहां पर हम देख लें कि सेंट यह तीनों पार्ट में sinus venus है और यह बककर diverticulum और glomerulus यह मिलके क्या बना रहे हैं complex बना रहे हैं तो यह क्या बना ले हैं central complex यानि proboscis cavity silome जो है proboscis silome के बीच और बीच यह क्या बना रहे है central complex इसमें कौन-कौन से चार पार अर्गन से आपके stomocod, pericardium, hurt और glomerulus यह जो है आपके किसमें रीजन में पाएगा है प्रोबोसिस इस रीजन में पाएगे है यह चारो पार्ट इन चारो पार्ट में जैकि आपको पता है कि hemicordata का जो character है यानि stomocod इसमें notocod की जिएंगे क्या पाई गई थी stomocod पाई गई थी जैसे आपने कॉर्डेट में पढ़ा था कि आपके नर्व कॉर्ड प्रेजन होंगी आपके notocod प्रेजन होंगी फेरेंजर गिल्स प्रेजन होंगी तो इसमें क्या था आपका notocod की जिएंगे क्या प्रेजन था stoma corpresent थी तो ये खेमिक और्डेटा का क्यरेक्टर भी है अब पेरी-cordion जो sinus venus था ये sinus के ऊपर क्या गिरा हुआ जो है वो बॉक्त 752 मेरिम हीं हें और क्या है हाट च його हए और आगे जो फिंगर लाइक प्रोजेक्षिन मेवकिलोंग अर बौकर डाइवर्तिकुलम यह जो बंतीकुलम बिउक्टarr तिम्हें क्यासा है आपका स accumul 때도 कॉर्छों कंपलेक्स मनधाए है तो यह क्या हो गए यह जो ओ गई मैंस यह यहां से यह प्रेश Kaiser सेंट्रल आप मिरें गलोमेरूलस बार यहां की परिटोरियल होते हैं अब फिर पेरिटोरियल सेर्स题य यह परिटोर्यल से हैं इन होते हैं ब्राउन और एलो कलर के पिगमेंट होते हैं तो अब इसमें जो यह क्या काम करते हैं ब्लड से यह ग्लोमेरुलस जो है इनके पिगमेंट जो है वो क्या करती है आपके जो वेस्ट मैटीरियल है उनको निकाल के किस में डाल देती है प्रोबोसिस सीलोम में डाल देती है ये blood से ब्लाडर मिटीरी को निकाल के किस में डाल दिए दाँए proboscis sealcome में डाल देता है और proboscis sealome से ये proboscis पोर के तरू निकल जाते हैं तो यहां पे हम इनका flow chart देख लिए कि जो glomerulus है वो किसे एकंपोज़्ड है जो glomerulus की covering है the covering ऑफ glomerulus is composed स्क्राइट्री पेरिटोरियल सेल से जो किसे कंटेने विच कंटेन एलो या ब्राउन ग्रैनियूल्स मिन्स एलो और ब्राउन कलर के उसमें पिग्मेंट पाए जाते हैं तो अब यह कैसे वेस्ट मैटीरियल को निकाल ली है इसमें कोई खास इनकी मेकेनिस नहीं है मिन्स यह सेल्स जो है ग्लो मेरूलस जो है इनकी सेल्स जो है वो वेस्ट मैटीरियल को वेस्ट सबस्टेंस को किसमें डाल ली है आपकी जो पिग्मेंट है पेरिटोरियल पेरिटोरियम सेल्स जो है वो लाके किसमें डाल दी ग्लो मेरूलस अब ग्रोमेरूलस के थ्रू यह प बाहर पास आउट हो जा रहे हैं प्रोबोसिस पोर के थूँ इस तरह से इनका स्क्रेट्री जो मैटीरियल है वो बाहर निकल जा रहा है